हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write each of the following as a fraction. हमें इनको किसमें लिखना, फ्रैक्शन में। हमारे देखो जीरो पॉइंट सेवन है या जीरो डेसिमल सेवन है, डेसिमल में हमें इसको फ्रैक्शन में करना है। फ्रैक्शन क्या है, जब हमारा अपॉन में होता है, ये न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर होता है। तो अब देखो कैसे होगा, जीरो पॉइंट सेवन। आप जब पॉइंट हटाते या डेसिमल हटाते हैं तो हमें देखनी होती है उसके पीछे कितनी डिजिट है। डेसिमल के बाद कितने डिजिट है, एक डिजिट है। तो भाई कभी भी हम वन तो अपॉन में लगा ही सकते हैं, इससे हमें क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मैं सेवन के नीचे वन लगाऊं और इसको डिवाइड भी कर दूँ, वन सेवन से सेवन तो सेवन ही रहेगा, तो वन तो हम लगा सकते हैं। लेकिन डेसिमल के पास जितनी डिजिट होंगी उतनी जीरो लगानी होती है इस वन के बाद। तो अब हमारा फ्रैक्शन क्या हो गया, सेवन अपॉन टेन हो गया। ओके, जैसे हमारे देखो जीरो पॉइंट जीरो टू है, भाई मुझे डेसिमल हटाना है, डेसिमल का डिजिट गिनो जरा कितनी है, वन टू। मैंने कहा वन तो हम लगा सकते हैं, लेकिन पॉइंट के बाद जितनी डिजिट होंगी कितने, वन और टू, तो दो जीरो लगा सकते हैं। अब टू के आगे जीरो इसका कोई मतलब नहीं रह जाता, तो टू अपॉन हंड्रेड हमारा क्या हो गया, फ्रैक्शन हो गया। ये हमारा फ्रैक्शन होगा। फ्रैक्शन क्या होता है, जहाँ न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर होता है हमारे पास, अपॉन में लिखा जाता है। अब ऐसे देखो भाई जीरो पॉइंट टू सेवन, भाई हमने वन तो लगा ही सकता हम। अब पॉइंट हटाना तो डिजिट गिनो वन टू, तो वन और टू, तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ओके, देखो zero point zero zero nine, भाई वन तो हम किसी के नीचे भी लगा सकते हैं। अब लेकिन जब पॉइंट हटाएंगे तो डिजिट गिनेंगे वन टू थ्री, पॉइंट के बाद जितनी डिजिट होंगे थ्री थी, वन टू थ्री। अब नाइन के आगे जीरो कोई मतलब नहीं होता, तो नाइन अपॉन कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। ओके, ऐसे यहाँ देखो पॉइंट जीरो फाइव थ्री है, अब वन लगा सकते हैं आप, पॉइंट हटाओ one two three, one two three, तो कितना हो जाएगा हमारा फिफ्टी थ्री अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पे जीरो लगाने को कोई फायदा नहीं, आप ये फिफ्टी थ्री होगा। ओके, अब यहाँ देखो भाई zero point one zero eight है, भाई यहाँ से पॉइंट हटाया हमने, वन तो हम लगा सकते हैं। पॉइंट के बाद डिजिट देखो कितने डिजिट है, वन टू थ्री डिजिट है, तो zero three one two three, तो कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एट अपॉन कितना, वन थाउजेंड हो जाएगा ये। ओके, ऐसे देखो zero point seven five four, point हटाया हमने, भाई वन तो हम लगा ही सकते हैं, पॉइंट हटाया, डिजिट देखो वन टू थ्री, कितने डिजिट है थ्री, तो हमने वन टू थ्री जीरो, जितनी दशमलव के बाद डिजिट होगी, पॉइंट के बाद डिजिट होगी, उतने जीरो नीचे बढ़ेंगे, तो seven five four upon one thousand हो जाएगा। ओके।